सो गाइस जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि शियाओ अपने मोम डैड से मिलने के बाद बुलाओ माउंटेन के ट्रेजर वेयर हाउस में चला गया था, जहां उसे एक ट्रू प्रीमोर्डियल बोन मिली थी। उसके बाद सभी बुलाओ माउंटेन के मेडिसिन गार्डन में गए थे, जहां शियाओ ने अपनी डबल प्यूपिल आइज का यूज करके एक फॉर्मेशन को देखा था और उसके पास चला गया था। तभी वहाँ अपर रियल्म का एक प्रोजेक्शन आया था। अब हम देखते हैं कि आसमान में पावर जनरेट होने लगती है और वहाँ पर एक डिवाइन प्रोजेक्शन आता है जो कि अपर रियल्म के सुप्रीम बुलाओ का था और वहीं पर डीमन मैन भी था। तभी पेगोड़ा कहता है कि अब तुम्हें इस डीमन मैन को मुसीबत में से निकालना होगा, क्योंकि डीमन को पकड़ने के लिए वेनरेबल मास्टर भी आए थे, इसीलिए डीमन वहां से भागने लगता है। तभी वहाँ लोअर रियल्म के वेनरेबल मास्टर आते हैं और दूसरी तरफ से फाइव एलिमेंट माउंटेन आता है। यह देखकर पेगोड़ा कहता है कि अगर डीमन ने अपनी बॉडी में होली पावर नहीं भरी तो जिंदा नहीं रह पाएगा। तभी शियाओ को एक गड्ढा दिखाई देता है, जिसे देखकर शियाओ पूछता है क्यों क्या है, तो टेंग कहता है कि हालात पहले ही ऐसे हैं कि हमें उनसे बचना होगा, हमें यहाँ से चलना चाहिए। वहीं डीमन मैन के ऊपर बुलाओ माउंटेन के लोग और उसके साथ ही हमला करते हैं। ये देखकर डीमन उनके हमलों से बचता हुआ जाता है। ये देखकर पेगोड़ा शियाओ से कहता है कि तुम डीमन मैन को नहीं बचा रहे हो, इसका मतलब है कि तुम उनसे लड़ नहीं सकते, तुम एक कायर हो। तो शियाओ कहता है कि मुझे लगता है कि इस जगह कोई सीक्रेट छिपा हुआ है, हो सकता है कि वही होली मेडिसिन हो जिसे मेरे मोम डैड उस समय यहाँ लेने आए थे और उसी मेडिसिन की वजह से वो आज तक बंद थे। मुझे उस जगह को जाकर देखना होगा। और शियाओ वहाँ से चला जाता है। ये देखकर टेंग पेगोड़ा से कहता है कि तुमने शियाओ को जाने से मना क्यों नहीं किया, मुझे लगता है कि वो मुसीबत में होगा। तो पेगोड़ा कहता है कि शियाओ ने कहा था कि वह जगह उससे जुड़ी हुई है, इसीलिए मैंने उसे नहीं रोका। और वो भी शियाओ के पीछे गड्ढे में चला जाता है। तभी उनके ऊपर हमला होता है। ये देखकर टेंग कहता है कि मैं बोल रहा हूँ कि सब कुछ इतना आसान नहीं है और शियाओ से वापस चलने के लिए कहता है। शियाओ ने अपने ऊपर हुए हमले को रोक रखा था और टेंग से कहता है कि मैं वापस नहीं चल सकता क्योंकि मेरे सामने वो चीज है जिसके लिए मेरे मोम डैड कब से इंतजार कर रहे थे। तभी टेंग पर एक और हमला होता है और वो नीचे गिर जाता है। तभी सभी के ऊपर हमले होने लगते हैं। तो टेंग कहता है कि मेरा दिमाग खराब हो गया था जो मैं तुम्हारे साथ आया, अब मुझे किसी तरह बचना होगा। वहीं शियाओ के ऊपर कई सारे हमले होते हैं, मगर शियाओ अपनी सोल सोर्ड की मदद से सभी को रोकने की कोशिश करता है और उनसे बचने की कोशिश करता है। तभी शियाओ को एक फॉर्मेशन दिखाई देता है, जिसे देखने के बाद शियाओ सभी हमलों को खत्म कर देता है और आगे बढ़ता है। तभी शियाओ को वहाँ एक फ्लावर पॉट दिखाई देता है, जिसे देखकर पेगोड़ा कहता है कि मुझे नहीं लगता कि यह बस एक गमला है, जरूर इसमें कुछ और है। तभी शियाओ नीचे बैठकर पॉट को ध्यान से देखने लगता है और कहता है कि मुझे लगता है कि इस पॉट के नीचे कुछ है और अपने मैजिक को पॉट पर ट्राई करता है, जिसकी वजह से पॉट के अंदर से एक प्लांट निकलता है, जिसकी ब्रेथ को फील करके शियाओ कहता है कि कोई नॉर्मल स्पिरिट ग्रास नहीं है। ये सुनकर टेंग कहता है कि क्या है बुलाओ माउंटेन की प्राचीन वाली मेडिसिन है, जो कि फाइव एलिमेंट है। तो पेगोड़ा कहता है कि ये बुलाओ माउंटेन की होली मेडिसिन है, लेकिन लोअर रियल्म में इसे आमतौर पर फाइव एलिमेंट्स ग्रास कहा जाता है और ये अपर रियल्म में जाने के बाद ही एक ट्री में बदल सकता है। उसके बाद ये इन्फिनिटी डिवाइन एसेंस को इकट्ठा करता है। ये सुनकर शियाओ कहता है कि ये प्लांट थोड़े ही समय में बड़ा कैसे हो गया, मुझे लगता है कि जरूर ये जमीन खराब हो गई होगी। तो पेगोड़ा बताता है कि क्रिएचर ट्री की पावर को सोख लेता है, इसीलिए प्लांट अपनी सेफ्टी के लिए जमीन में छिप गया होगा। अगर हम इस प्लांट को अपर रियल में लगाए तो ये जीरो फाइव एलिमेंट ट्री में बदल जाएगा और इसकी वैल्यू भी अनलिमिटेड है। पेगोड़ा की बातें सुनकर शियाओ सोचता है कि माउंटेन बुलाओ ने इस छोटे से ट्री के कुछ लीफ के लिए मेरे मॉम डैड को किडनैप कर लिया था। उसके बाद भी बुलाओ माउंटेन ने अपनी हार नहीं मानी, इसीलिए आज मैं बुलाओ माउंटेन के सारे प्लांट ले लूंगा। और शियाओ फाइव एलिमेंट ट्री को लेने की कोशिश करता है, जिसकी वजह से प्लांट की जड़ टूट जाती है और ट्री वहां से भागने लगता है। ये देखकर गॉड स्टोन टेंग कहता है कि प्लांट तो यहाँ उधम मचा रहा है। तो शियाओ कहता है कि इस केव का मुंह छोटा होता जा रहा है, इसीलिए हमें इस गुफा से बाहर निकलना होगा। वहीं दूसरी तरफ डीमन मैन अभी भी भाग रहा था और सोचता है कि अगर ऐसा ही चलता रहा तो मैं बच जाऊंगा, क्योंकि हेवन और अर्थ की सिचुएशन बदल रही थी। तभी बुलाओ माउंटेन का प्रोजेक्शन कहता है कि वो डीमन अभी भी भाग रहा है, क्या उसके पास कोई मदद करने वाला आदमी है? तो बुलाओ माउंटेन का मास्टर कहता है कि मेरे होते हुए कोई भी उसकी मदद नहीं कर सकता। ये सुनकर डीमन मैन सोचता है कि ये लोग काफी स्ट्रिक्ट है, पहले मुझे किसी की हेल्प लेनी होगी और यहाँ से निकलने के लिए मुझे एक प्लान बनाना होगा। वहीं शियाओ अपने साथियों के साथ केव से बाहर निकलता है, मगर तभी उनके ऊपर स्टोन गिरने लगते हैं, जिन्हें देखकर टेंग जोर से चिल्लाता है। तभी शियाओ के ऊपर एक बड़ा सा स्टोन गिरने वाला था, जिसे शियाओ अपने पंच से तोड़ देता है। इस वजह से वहाँ काफी ज्यादा पावर जनरेट होती है। शियाओ देखता है कि केव बंद होने वाली है और टेंग स्पीड से बाहर नहीं निकल पा रहा है, तो शियाओ टेंग को पकड़कर नीचे की तरफ तेजी से फेंकता है। तो टेंग कहता है कि अब लास्ट में आकर तुम मुझे चोट पहुंचाते हो, और टेंग के नीचे टकराने से काफी ऊर्जा निकलती है, जो कि सीधा शियाओ से आकर टकराती है और वो स्पीड से बाहर निकलने लगता है। तभी डीमन मैन वहां आता है, जिसकी नजर शियाओ पर पड़ती है और दोनों एक दूसरे को बड़े ध्यान से देखते हैं, जिसे देखकर पेगोड़ा डीमन मैन से कहता है कि तुम उन लोगों से डरकर क्यों भाग रहे हो, मैंने तुम्हें उन लोगों को मारने के लिए ही बाहर निकाला था। तो डीमन मैन पेगोड़ा से कहता है कि तुम उन लोगों को तीन दिन तक रोक कर रखो, उसके बाद जब मेरा सार पहले की तरह ठीक हो जाएगा तो मैं तुम्हें डेफिनेटली एक बड़ा इनाम दूंगा। ये सुनकर टेंग कहता है कि हम तीन दिनों तक उन लोगों को नहीं रोक सकते, इस वजह से मुझे फिर दर्द सहना पड़ेगा। और वो शियाओ के सर पर जाकर लग जाता है। तभी वहाँ एक फॉर्मेशन खुलता है, जिसे देखकर डीमन मैन कहता है कि मेरे भागने का एक मौका है और वो पोर्टल की तरफ़ बढ़ता है। यह देखकर शियाओ और पेगोड़ा भी पोर्टल की तरफ़ जाते हैं, क्योंकि वो अभी बुलाओ माउंटेन के लोगों से लड़ना नहीं चाहते थे। तभी शियाओ देखता है कि यह पोर्टल हुआंग ने खोला है, जो कि अपर रियल्म से थी। शियाओ पेगोड़ा से पूछता है कि प्रीमोडियल ट्रेजर में ऐसी क्या पावर है जो अपर रियल्म के लोग इसके पीछे पड़े हैं। तो पेगोड़ा बताता है कि प्रीमोडियल ट्रेजर के नेचर में इस ट्री की जगह है, लेकिन मेन रियल में हेवन के खुलने के बाद सिकुड़ गया। इसके अलावा ये प्राचीन बैटल में डैमेज भी हुआ था। उसके बाद सभी ने मिलकर एक सीक्रेट लिटर रियल्म बनाया, जिसमें डायोस्ट क्रिएशन भी शामिल है, इसीलिए इसे प्रीमोडियल ट्रेजर रियल्म कहा जाता है। तो शियाओ कहता है किस हिसाब से प्रीमोडियल रियल्म में सबसे बेस्ट ट्रेजर होगा। तो पेगोड़ा बताता है कि वहाँ कई सारा प्राइसलेस खजाना है जो वहाँ की सोल का है और वो पोर्टल के अंदर चले जाते हैं। तभी डीमन मैन भी उनके पीछे आता है और बुलाओ माउंटेन के लोग उसे मारने के लिए हमला करते हैं। तो डीमन मैन शियाओ से कहता है कि प्रीमोडियल ट्रेजर रियल में काफ़ी डेंजर है, इसीलिए तुम चाहो तो हम एक टीम में रहकर काम कर सकते हैं। ये सुनकर पेगोड़ा कहता है कि तुम अभी तक ठीक नहीं हुए, इसीलिए उन तीन लोगों से मैं लड़ूँगा। तभी बुलाओ माउंटेन का मास्टर पेगोड़ा पर हमला करता है। तो पेगोड़ा मास्टर से कहता है कि तुम्हारी मत कैसे हुई मुझ पर हमला करने की, अब मैं तुम्हें खत्म कर दूँगा। और अपनी पावर से मास्टर पर हमला करता है, मगर मास्टर पेगोड़ा के हमले को रोक लेता है और फाइव एलिमेंट माउंटेन और प्रोजेक्शन के साथ मिलकर एक फॉर्मेशन एक्टिवेट करता है, जिसके अंदर वो शियाओ पेगोड़ा और डीमन मैन को पकड़ लेता है। माउंटेन काफ़ी गुस्से में होता है क्योंकि वो डीमन मैन को मारना चाहता था और वो डीमन मैन पर हमला करता है, लेकिन डीमन मैन माउंटेन के हमले से बच जाता है। तो पेगोड़ा डीमन मैन से कहता है कि तुम हमेशा अपने कामों में मुझे साथ रखना चाहते हो, लेकिन इन प्रोजेक्शन को मारने के बाद अगर तुमने प्रीमोडियल ट्रेजर चुराने की कोशिश की तो मैं तुम्हारी दावादी स्ट्रीम लोअर रियल्म से मिटा दूँगा और फॉर्मेशन तोड़ने की कोशिश करता है जो नहीं टूटता। ये देखकर शियाओ समझ जाता है कि इस फॉर्मेशन को तोड़ना बहुत मुश्किल है और ये धीरे धीरे छोटा हो रहा है, इसीलिए हमें जल्दी से इसे तोड़ना होगा, नहीं तो हम सब इसके अंदर फंस जाएँगे। तभी शियाओ को किसी की ब्रेथ फील होती है और ये भी उसे जानी पहचानी लगती है और शियाओ पेगोड़ा को आवाज़ लगाता है। तो पेगोड़ा शियाओ से कहता है कि तुम्हें हर सांस जानी पहचानी लगती है और अपने प्रोजेक्शन को एक्टिवेट करता है, जो कि दिखने में एक डीमन बेल की तरह था, जिसने मास्टर के फॉर्मेशन को तोड़ दिया था और वो अब मास्टर पर हमला करने वाला था, लेकिन मास्टर अपनी पावर से पेगोड़ा के प्रोजेक्शन को खत्म कर देते हैं। दूसरी तरफ़ डीमन मैन बुलाओ माउंटेन के प्रोजेक्शन के साथ लड़ता है, जो कि डीमन को तेज मारकर नीचे गिरा देता है। इस वजह से डीमन मैन ज़ोर से चिल्लाता है और अपनी पावर को एक्टिवेट करता है। यह देखकर पेगोड़ा कहता है कि अगर तुम लड़ना चाहते हो तो हम मिलकर लड़ेंगे और अपनी पावर से बुलाओ माउंटेन के लोगों पर हमला करता है, जिसे रोकने के लिए बुलाओ माउंटेन के सभी लोग मिलकर हैंड पावर को एक्टिवेट करते हैं और पेगोड़ा के हमले को रोक लेते हैं। दोनों की पावर आपस में टकराने से वहाँ एक धमाका होता है। यह देखकर शियाओ सोचता है कि हम दोनों एक दूसरे की मदद कर रहे हैं, लेकिन ये मास्टर फिर भी पेगोड़ा की पावर को रोक सकता है, क्योंकि वो काफ़ी स्ट्रोंग है और इसी तरह लड़कर हम उन्हें नहीं रोक सकते। हमें इन लोगों को खत्म करना होगा, इसीलिए शियाओ डीमन मैन से कहता है कि हम मिलकर इन लोगों से लड़ेंगे। क्या तुम्हारे पास कोई रास्ता है इन वेनरेबल मास्टर और फाइव एलिमेंट माउंटेन को रोकने का? तो डीमन कहता है कि मैं श्योर नहीं हूँ, लेकिन मैंने इस ट्रेजर रियल्म में स्पिरिचुअल एनर्जी को एब्जॉर्ब किया है, इसीलिए मुझे यकीन है कि थोड़े समय तक मैं उन दोनों लोगों को रोक सकता हूँ और उन पर हमला करने जाता है। ये देखकर बुलाओ माउंटेन का प्रोजेक्शन डीमन पर हमला करता है और उसे कहता है कि तुम एक नीच आदमी हो। तभी माउंटेन डीमन मैन पर अपनी पावर से हमला करता है, जिनसे बचने के लिए डीमन मैन भागने लगता है और प्रोजेक्शन पर हमला करता है और अपनी स्किल से प्रोजेक्शन और माउंटेन दोनों को बाँध देता है। यह देखकर मास्टर डीमन पर अपनी स्टिक से हमला करता है, लेकिन वो सेफ्टी शील्ड एक्टिवेट करके बच जाता है। तभी पेगोड़ा कहता है कि तुम लोगों को क्या लगता है कि मैं यहाँ डेकोरेशन के लिए हूँ और अपने अंदर से जिलिंग किनहाओ और शियाओ की माँ को बाहर निकालता है और अपनी बॉडी पार्ट को अलग कर हमला करने जाता है। तभी मास्टर पेगोड़ा के एक पार्ट पर हमला करता है। यह देखकर पेगोड़ा अपने सारे पार्ट फिर से जोड़ लेता है और मास्टर के हमले को खत्म कर देता है और अपने आप को बड़ा करके मास्टर को खाने की कोशिश करता है। ये देखकर शियाओ सोचता है कि पेगोड़ा गोल्ड सेट के लीडर को निकल सकता है। इसका मतलब है कि पेगोड़ा काफ़ी स्ट्रोंग है। अगर ये इतना ही स्ट्रोंग है तो इसे मेरी मदद शुरू से ही करनी चाहिए थी। वहीं गोल्डन सेट का मास्टर एक प्रोजेक्शन में बदल जाता है और पेगोड़ा से कहता है कि आज से मैं तुम्हें सबसे इम्पोर्टेंट ट्रेजर समझूँगा, इसीलिए तुम अपने अंदर सुधार करो। यह सुनकर शियाओ पेगोड़ा से कहता है कि तुमने प्रोजेक्शन को गुस्सा दिला दिया। तो पेगोड़ा कहता है कि मैंने इसे पहली बार गुस्सा नहीं दिलाया। अपर रियल में की ग्रेट वॉर के टाइम मैंने इसे खूब मारा था, उसके बाद अब ये थोड़ा ठीक हुआ है और उसी के बाद इसने अपना गोल्ड सेक्ट बनाया था, लेकिन कोई बात नहीं, मुझे इसे ज़्यादा देर लड़ना नहीं पड़ेगा। यह सुनकर फॉर्मेशन को गुस्सा आता है और वो एक शील्ड को एक्टिवेट करके अपने डिवाइन हैंड को एक्टिवेट करता है और अपनी ट्रेजर ट्री की मदद से वहाँ कई सारे हैंड एक्टिवेट करके पेगोड़ा पर हमला करता है, जिन्हें देखकर पेगोड़ा भागने लगता है और प्रोजेक्शन से कहता है कि मैं बस मज़ाक कर रहा था, तुम इतने सीरियस क्यों हो रहे हो। तभी माउंटेन और उसका साथी डीमन की पकड़ से बच जाते हैं और अपर रियल्म के प्रोजेक्शन को अपनी पावर देते हैं। अपर रियल्म का प्रोजेक्शन अपनी हैंड पावर से डीमन को मारने वाला था, लेकिन शियाओ उसे एक शील्ड में सेव रखता है और बुलाओ के लोगों से लड़ने के लिए तैयार हो जाता है और शियाओ से कहता है कि तुम्हें इस मैजिकल पावर का यूज़ करना चाहिए। ये सुनते ही शियाओ पेगोड़ा के पास आकर बैठ जाता है और अपनी गोल्ड चेन पावर से हाथ को बांधने की कोशिश करता है। शियाओ की चेन से डिवाइन हैंड ब्लास्ट हो जाता है, जिसे देखकर शियाओ कहता है कि हैंड के ब्लास्ट होने से किसी को भी चोट क्यों नहीं आई, और पेगोड़ा से कहता है कि तुम मेरे मोम डेड को प्रोटेक्ट करो। ये सुनकर पेगोड़ा अपने स्पेयर फ्लैग शियाओ के मोम डेड के चारों तरफ लगा देता है। ऐसा करने से उनके चारों तरफ एक सेफ फॉर्मेशन बन जाता है और पेगोड़ा अपने फॉर्मेशन को वहां से गायब कर लेता है ताकि कोई हमला करके शियाओ के मोम डेड को नहीं मार सके। तभी वहाँ गोडेस लियू अपनी रियल बॉडी में आती है और सभी से कहती है कि अपर रियल में जाने का समय है। और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म होता है। गाइस आपको एपिसोड कैसा लगा मुझे comment बॉक्स में जरूर बताना, और अगर आप इसका नेक्स्ट एपिसोड भी जल्दी देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thanks for watching.